वीवर जस्ट इमेजिन किसी रोबोट के बिहेवियर में चेंजेस आने की वजह से वो भी पूरी तरीके से इंसान बनने की मांग करने लगे। उसने तो अपने बॉडी में सिंथेटिक ऑर्गन्स भी लगा लिए थे, पर ये चीजें आगे चलकर कितनी ज्यादा खतरनाक हो जाएंगी इसका अंदाजा किसी ने लगाया ही नहीं था। कहानी की शुरुआत में हमें मार्टिन नाम का एक एम्प्लॉय दिखाया जाता है, जिसने कई साल मेहनत करके बहुत सारे पैसे कमाए और फिर अपने घर वालों की मदद के लिए एक बहुत ही एडवांस रोबोट को खरीद लिया था। इस रोबोट का नाम एंड्रयू होता है। जब एंड्रयू को मार्टिन के फैमिली वालों के सामने लाया गया तब मार्टिन के दोनों ही बच्चे रोबोट को देखकर डर जाते हैं, क्योंकि रोबोट का चेहरा ही वैसा था। अब मार्टिन एंड्रयू को एक्टिवेट कर देता है। एंड्रयू अपने आप को यूज करने के तरीके बता रहा था, जैसे कि अगर घर वाले कोई भी काम बोलेंगे ना तब वो कर देगा, लेकिन अगर इस काम से किसी इंसान को चोट पहुंचती है तब एंड्रयू वहीं पर रुक जाएगा। साथ ही साथ उसे खुद की प्रोटेक्शन भी करनी पड़ेगी। एंड्रयू एकदम परफेक्टली खाना बनाता और घर की सफाई भी करता। हालांकि मार्टिन की बड़ी बेटी उस रोबोट को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी, इसीलिए उसने एंड्रयू को बुलाकर ये आदेश दे दिया था कि वो खिड़की से नीचे कूद जाए। एंड्रयू इस आदेश को फॉलो करते हुए खिड़की से बाहर कूद जाता है, जिससे कि एंड्रयू के बॉडी को थोड़ा सा डैमेज हुआ था। मार्टिन को जब ये बात पता चली तब उसने अपनी बड़ी बेटी को इस बारे में बहुत ही ज्यादा समझाया, क्योंकि रोबोट्स भले ही हमारा सारा काम करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनकी रिस्पेक्ट ना करें। अब अगले दिन एंड्रयू मार्टिन की छोटी बेटी अमेंडा के पास चला जाता है, जो बीच के किनारे मस्ती कर रही थी। अमेंडा ने एंड्रयू के हाथ में अपना एक खिलौना दे दिया था, लेकिन वो गलती से नीचे गिर जाता है। एंड्रयू ने देखा कि खिलौना पूरी तरीके से टूट चुका है, इसी वजह से अमेंडा भी थोड़ी उदास हो गई थी। पर ये सारी चीजें एंड्रयू के दिमाग में अभी भी घूमते रहती हैं, इसीलिए अब उसने अमेंडा के लिए लकड़ी की मदद से वही सेम टाइप का खिलौना बना दिया था। जब ये सारी बातें मार्टिन को पता चलती हैं कि एंड्रयू ने एक खिलौना बनाया है, तब वो काफी शौक हो गया था, क्योंकि इस टाइप के रोबोट्स में फीलिंग्स है ही नहीं और वो ये सब काम नहीं कर सकते। और अब एक रात को मार्टिन ने एंड्रयू को गाना सुनते हुए देख लिया था, जो कोई नॉर्मल रोबोट तो नहीं कर सकता। इसीलिए अब मार्टिन एंड्रयू को लेकर उसी के बनाई गई कंपनी में चला जाता है। मार्टिन रोबोट के ओनर से कह रहा था कि एंड्रयू के बिहेवियर में कुछ चेंजेस आ गई है, जैसे कि उसके अंदर इंसानों की जैसा ही इमोशन मौजूद हो। कंपनी का ओनर जैसे ही एंड्रयू को चेक करता है तब उसने मार्टिन को कहा कि वो इस रोबोट को यहीं पर छोड़कर चले जाए, लेकिन मार्टिन ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता था। मार्टिन एंड्रयू के साथ वापस अपने घर पर आ जाता है। पर अब एंड्रयू ने इसी तरीके से लकड़ी के बहुत सारे खिलौने और अलग अलग चीजें बनाना स्टार्ट कर दिया था। इन सारी चीजों में मोस्टली बहुत सारी घड़ियां शामिल होती हैं। समय के साथ साथ एंड्रयू ने इंसानों के बहुत सारे हाव भाव सीख लिए थे और अब इन सारी बातों को कई साल बीत जाते हैं। यहाँ पर अमेंडा भी काफी बड़ी हो गई थी। एक दिन अमेंडा एंड्रयू के पास आकर ये बताती है कि उसकी शादी होने वाली है, लेकिन अब ये बात सुनने के बाद एंड्रयू का हाथ अचानक से कट जाता है। हालांकि वो रोबोट था लेकिन उसका अंगूठा जोड़ना ही होगा, इसीलिए मार्टिन एंड्रयू को लेकर रिपेयर करने चला जाता है। अब एंड्रयू बहुत ही सज धज कर अमेंडा की शादी में शामिल हो गया था। अमेंडा हमेशा हमेशा के लिए शादी करके एंड्रयू से दूर चली गई थी। इसी तरीके से मार्टिन की दोनों बेटियों की शादी के बाद वो एकदम से अकेला हो गया था, लेकिन एंड्रयू मार्टिन से कहता है कि वो हमेशा उसके साथ ही रहेगा। कुछ सालों में ही अमेंडा का एक बेटा हो गया था जो एंड्रयू से बहुत ही ज्यादा नफरत करता था, क्योंकि अमेंडा के बेटे को रोबोट बिल्कुल पसंद नहीं थे। अब कुछ ही दिनों बाद एंड्रयू को ये फीलिंग होने लगती है कि उसे भी आजाद होना है, इसीलिए वो अपने ओनर मार्टिन के पास चला गया था ताकि एंड्रयू परमिशन ले सके यहाँ से हमेशा के लिए जाने के लिए। मार्टिन ये बात सुनकर थोड़ा सा उदास हो जाता है, क्योंकि उसके दोनों बेटियों के जाने के बाद एंड्रयू ने ही उसे संभाला था। एंड्रयू भले से ही एक रोबोट होता है, लेकिन उसकी भी एक अलग ही लाइफ होनी चाहिए, इसीलिए मार्टिन ने एंड्रयू को परमिशन दे दी थी। एंड्रयू ने जो भी लकड़ी की चीजें बनाकर बेचा था उसके पास उसका चेक मौजूद होता है, लेकिन वो ये चेक जाते टाइम मार्टिन को दे रहा था। मार्टिन ऑब्वियसली इस चेक को एक्सेप्ट नहीं करता और वापस से एंड्रयू को ही दे देता है। अब एंड्रयू मार्टिन का घर हमेशा के लिए छोड़कर एक बीच के किनारे रहने आ गया था। कई साल इसी तरीके से बीत जाते हैं। एंड्रयू ने तो एक इंडिपेंडेंट आदमी की तरह जीना स्टार्ट कर दिया था। एक दिन अमेंडा जो कि बहुत ही ज्यादा एजेड हो गई थी कि उसके फादर मार्टिन की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब है और अगर तुम आखिरी बार मार्टिन से मिल लोगे तब वो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएंगे। एंड्रयू मार्टिन से मिलने चला जाता है। मार्टिन अपनी सबसे पहले रोबोट जिसने सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड किया था उसे देखकर बहुत ही ज्यादा हैप्पी हो गया था, क्योंकि मार्टिन की बेटियों के जाने के बाद एंड्रयू ने ही उसका ख्याल रखा था। मार्टिन एंड्रयू का बड़े प्यार से हाथ पकड़ लेता है, पर थोड़ी देर बाद ही मार्टिन की डेथ हो गई थी। इन सारी चीजों के बाद एंड्रयू ये चाहता था कि वो इस देश को ही छोड़कर अलग-अलग जगहों पर जाकर घूमे, इसीलिए अब उसने अपने पास रखे गए पैसों का यूज करके अलग-अलग जाना स्टार्ट भी कर दिया था। एंड्रयू को ये पता था कि उसके अंदर इंसानों की जैसी फीलिंग्स आ चुकी हैं, इसीलिए अब वो देश विदेश जाकर अपने ही जैसे रोबोट को ढूंढने लगा था। हालांकि स्टार्टिंग में एंड्रयू के हाथ में कुछ भी नहीं लगता, पर एक दिन वो एक ऐसी फीमेल रोबोट से मिलता है जिसका बिहेवियर हूबहू इंसानों जैसा था। एंड्रयू तो डायरेक्टली फीमेल रोबोट के पास चला जाता है। एंड्रयू जब उस फीमेल रोबोट से जाकर बात कर रहा था तब एंड्रयू को पता चलता है कि फीमेल रोबोट को इंसानों जैसे बिहेवियर एक्सपीरियंस से नहीं बल्कि एक एडवांस मेमोरी चिप की वजह से मिले हैं। एंड्रयू तुरंत उस चिप को बनाने वाले के पास पहुंच गया था जिसका नाम रूपर्ट होता है। दरअसल रूपर्ट के फादर ने ही सबसे पहला रोबोट बनाया था जिसका आइडिया एक प्राइवेट कंपनी वालों ने चुरा लिया था। रूपर्ट एंड्रयू को ये भी बताता है कि वो एक एडवांस एक्सपेरिमेंट पर काम कर रहा है जिसमें कि वो रोबोट्स को ऊपर से पूरा इंसानों में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन उसे फंडिंग की थोड़ी प्रॉब्लम हो रही होती है। पर अब एंड्रयू के सामने एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, क्योंकि एंड्रयू को बहुत पहले से ही इंसानों जैसा बनना था, इसीलिए अब वो रूपर्ट को पैसे देने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन उसके बदले रूपर्ट एंड्रयू के लिए एक ऐसा कॉस्ट्यूम तैयार करेगा जिसे पहनने के बाद वो पूरी तरीके से इंसान लगे। कुछ दिन तक एक्सपेरिमेंट करने पर रूपर्ट ने इंसानों का कॉस्ट्यूम तैयार करके एंड्रयू के बॉडी पर चिपका दिया था और अब एंड्रयू को देखने से ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो एक रोबोट है। एंड्रयू इस बात से बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है, इसीलिए वो सबसे पहले अमेंडा के घर पर चला गया था।
वहाँ जाने के बाद एंड्रयू एक लड़की को पियानो बजाते हुए देखता है, जो हूबहू अमेंडा जैसी दिख रही थी। वो ब्यूटीफुल लड़की भी एंड्रयू को देखकर थोड़ी डर जाती है, पर तभी वहाँ अमेंडा आ गई थी जो बहुत ही ज्यादा बूढ़ी हो चुकी है। दरअसल ये अमेंडा की बेटी है जिसका नाम पोर्शिया था। अमेंडा भी एंड्रयू के साथ इतने सालों बाद मिलकर बहुत ही ज्यादा खुश हो चुकी थी। टाइम बीतने के बाद एंड्रयू और पोर्शिया एक दूसरे के काफी अच्छे फ्रेंड्स बन चुके थे। एंड्रयू तो पोर्शिया को बहुत कम टाइम में लाइक भी करने लगा था, क्योंकि उसे पोर्शिया के रूप में अमेंडा दिखाई देती थी। अब एक दिन एंड्रयू को पता चलता है कि अमेंडा की तबीयत खराब है और वो हॉस्पिटल में एडमिट है। एंड्रयू तुरंत भागा भागा अमेंडा के पास चला गया था। अमेंडा की हालत सच में बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल थी, पर अपनी आखिरी सांसों ने अमेंडा ने अपने हाथों में वही लकड़ी की डॉल पकड़ी हुई होती है जो बचपन में एंड्रयू ने उसे बना कर दी थी। एंड्रयू भी ये देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है, पर अब थोड़ी ही देर में अमेंडा की डेथ हो जाती है। पोर्शिया अपनी माँ के जाने के बाद बहुत रो रही होती है, लेकिन उसने देखा कि एंड्रयू के आंखों में एक भी आंसू नहीं है। एंड्रयू भी खुद के अंदर ये बात नोटिस कर लेता है, इसीलिए अब एंड्रयू सीधा रूपर्ट के पास आ गया था, जो कह रहा था कि तुम मेरे बॉडी में सिंथेटिक ऑर्गन्स डाल दो, जिससे कि एंड्रयू भी इंसानों के ही जैसे सारी चीजें कर पाए। रूपर्ट एंड्रयू के बॉडी में सिंथेटिक ऑर्गन डाल तो देगा, लेकिन अगर कभी एंड्रयू को चोट भी लगी तो उसे बहुत ज्यादा दर्द होगा। एंड्रयू इस बात के लिए भी मान जाता है। रूपर्ट जल्द से जल्द एंड्रयू के लिए सिंथेटिक ऑर्गन्स बनाने में लग गया था। अमेंडा के जाने के बाद पोर्शिया बहुत ही ज्यादा अकेली हो गई थी, लेकिन एंड्रयू पोर्शिया का बहुत ज्यादा साथ देता है। अब तो पोर्शिया भी एंड्रयू को पसंद करने लगी थी, लेकिन पोर्शिया को ये बात पता होती है कि एंड्रयू एक रोबोट है और वो उसके साथ कभी शादी नहीं कर सकती, इसीलिए अब पोर्शिया की शादी एक दूसरे आदमी से फिक्स हो चुकी थी। एंड्रयू तो इन सारी बातों से बहुत ही ज्यादा रूठ जाता है, इसीलिए वो तुरंत रूपर्ट के पास आ गया था सिंथेटिक ऑर्गन लगाने के लिए। सारी चीजें बॉडी के अंदर अच्छे से लगने के बाद एंड्रयू वो सारे दर्द फील कर पा रहा था जो उसके बॉडी पर लग रही थी। एंड्रयू सीधा पोर्शिया के पास चला गया था और उसे सारी बात बता दी थी। एंड्रयू पोर्शिया से कह रहा था कि अब वो इंसानों जैसे सारे काम कर सकता है, वो खा सकता है, पी सकता है, साथ ही साथ उसे सारी चीजों का पेन भी होगा। हालांकि पोर्शिया की शादी होने वाली थी, लेकिन वो भी एंड्रयू से प्यार अभी भी करती है। पर एक प्रॉब्लम थी, उनकी सोसाइटी ये सारी चीजें एक्सेप्ट नहीं करेगी, क्योंकि एंड्रयू कुछ भी कर ले लोग उसे रोबोट ही मानेंगे। इन्हीं सारी बातों की वजह से एंड्रयू हाई कोर्ट में एक कोटेशन फाइल करता है, जिसमें एंड्रयू की मांग थी कि उसे इंसानों का दर्जा दे दिया जाए। एंड्रयू के बॉडी में सारे ऑर्गन्स इंसानों जैसे ही थे, साथ ही साथ उसके पास फीलिंग थी और उसे पेन भी फील होता था। लेकिन एक ऑफिसर ये कहता है कि एंड्रयू की एज नहीं बढ़ती, यानी कि अगर हम सारे ह्यूमंस मर भी जाएंगे तभी भी एंड्रयू जिंदा रहेगा, और ये सारी चीजें हम ह्यूमंस के लाइफ साइकिल के एकदम खिलाफ हैं। इन्हीं सारी चीजों की वजह से एंड्रयू के पिटीशन को कैंसिल कर दिया जाता है। एंड्रयू इस बात से बहुत ही ज्यादा दुखी हो गया था। अब यहाँ पर पूरे 20 साल बीत जाते हैं। पोर्शिया काफी बूढ़ी हो चुकी थी, लेकिन एंड्रयू वैसे का वैसा ही रहता है।
अब एंड्रयू के मन में ये चाह थी कि वो इंसानों की तरह ही बूढ़ा होकर एक दिन मर जाए, इसीलिए अब वो अपना फाइनल डिसीजन बनाकर रूपर्ट के पास आ गया था, जो इतने सालों में बहुत ही बड़ा आदमी बन चुका होता है। एंड्रयू रूपर्ट से कह रहा था कि वो उसके बॉडी में से फ्लूइड निकालकर उसके अंदर ब्लड इंसर्ट कर दे, लेकिन रूपर्ट ने एंड्रयू को साफ साफ बता दिया था कि अगर उसने ऐसा किया तब एंड्रयू की भी इंसानों की तरह मौत हो सकती थी। लेकिन अब एंड्रयू इन सारी बातों के लिए एकदम तैयार था। एक्सपेरिमेंट एकदम सक्सेसफुल हो जाता है और अब हमें कई सालों बाद का सीन दिखाया जा रहा था, जहां पर एंड्रयू लिटरली बहुत ही बूढ़ा हो चुका था। वो फिर से कोर्ट के सामने कोटेशन फाइल करता है। एंड्रयू फिर से वही कह रहा था कि वो सब उसे इंसानों का दर्जा दे दें, क्योंकि अब तो वो भी इंसानों की तरह बूढ़ा हो चुका था और कुछ ही सालों में मर जाएगा। कोर्ट के जूरी मेंबर्स इस बात पर विचार विमर्श करने के लिए थोड़ा टाइम लेते हैं। एंड्रयू और पोर्शिया बहुत ही ज्यादा बूढ़े हो चुके थे। वो दोनों तो कैसे भी लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रहते हैं, लेकिन अपने आखिरी समय पर भी वो दोनों एक दूसरे के साथ थे। अब यहाँ जूरी मेंबर्स अपना फैसला सुनाते हैं। उन सभी लोगों ने मिलकर ये डिसीजन लिया था कि वो एंड्रयू को हमेशा के लिए इंसानों का दर्जा दे रहे हैं। और तो और ये बात इतिहास के पन्नों में लिखी जाएगी कि एंड्रयू इस पूरी पृथ्वी पर सबसे ज्यादा एजेड वाला आदमी बन चुका है। एंड्रयू की एज लगभग 250 साल हो चुकी थी और अब थोड़ी देर बाद ही एंड्रयू की सांस बंद हो जाती है। पोर्शिया को भी ये देखकर बहुत ही ज्यादा दुखी हो रहा था, लेकिन वो समझ गई थी कि एंड्रयू उससे कितना प्यार करता है। और अब पोर्शिया भी नर्स से रिक्वेस्ट करती है कि वो उसका भी लाइफ सपोर्ट सिस्टम बंद कर दे, जिससे कि थोड़ी देर में ही पोर्शिया की भी डेथ हो जाती है। और इसी तरीके से एक रोबोट जिसके अंदर ह्यूमंस जैसी फीलिंग आ चुकी थी, वो पूरी तरीके से इस दुनिया से सच्चा इंसान बनकर जाता है। और हमारी कहानी भी यहीं पर खत्म हो चुकी थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, सी या।